हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। इंग्लिश की आज वेरी फर्स्ट क्लास है। आप लोगों को अच्छा लगे तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ जय हिंद लिख दीजिएगा, ताकि मैं समझ जाऊंगा कि आपको ये क्लास इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी हो। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, देयर इज, उसके बाद फिलर है, वाटर इन द पूल। आपको बताना है सम यूज होगा इसमें, एनी यूज होगा, मैनी होगा या नन ऑफ these होगा। तो देखिए सबसे पहले ऑप्शंस को आप ना समझ लीजिए कि ऑप्शंस ये जो डिटर्म-, डिटर्मिनर्स है ये किसके साथ कौन सा रूल अप्लीकेबल होता है। तो देखिए सम जो है ना, सम जब भी आप यूज़ करोगे वो होगा प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ या फिर अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी ये यूज़ होता है। इस बात को खास ख्याल रखिएगा, दोनों जगह पे सम का यूज हो जाता है। तो यहाँ देख लीजिए एनी का यूज़ क्या होगा। एनी का यूज जब भी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी हो या देनी हो, साथ में कोई क्वेश्चन भी पूछना हो तो भी आप एनी का यूज़ करोगे। वो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो नेगेटिव सेंस में जा रहा है या पॉजिटिव सेंस में, इसका ध्यान रखना होगा आपको। अगर पॉजिटिव में जा रहा है तो आप सम का यूज़ करोगे और सेंटेंस अगर थोड़ी सी नेगेटिविटी आपको दिखे एनी का यूज़ कीजिए, काम आपका बन जाएगा। नेक्स्ट अगर आप देखो मैनी का, तो मैनी का यूज़ आगे वाले क्वेश्चंस में हम लोग इसको एक्सप्लेन करेंगे डिटेल्स में, वहाँ मच और मैनी को जो है हम लोग डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। तो फिलहाल जो आपका राइट आंसर होगा, यहाँ से देखिए, यहाँ पे आप देखो सेंटेंस में सबसे पहले नेगेटिव नहीं आ रहा है तो एनी जो है इसे आप हटा सकते हो। क्वेश्चन पूछा भी नहीं जा रहा है, इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, बट एनी का उतना ज़्यादा सेंस नहीं बनेगा, सेंटेंस की ब्यूटी खराब हो जाएगी यहाँ पे। तो हम लोग यूज करेंगे किसका, सम का, क्योंकि सम के बाद देखिए वाटर जो है क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, उससे पहले आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन दे दूँ। देखिए सम के बाद ना जब भी आप यूज़ करोगे तो ये जितने भी अनकाउंटेबल नाउन है ना, जो भी तौला जा सकता हो, ठीक है ना, जो तौल कर आपको सामान दुकान में मिलता है उसके आगे आपको सम का यूज़ करना है। जो भी माप कर दी जाने वाली वस्तुएं हैं, जैसे कि आप तेल खरीदने जाते हो, दूध खरीदने जाते हो, मिल्क खरीदते हो, ये सब के पहले आपको सम का यूज़ करना है। मोटा मोटी ये आप समझ लो। तो फिलहाल जो राइट आंसर है आपका वो होगा ऑप्शन नंबर ए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा, आई हैव नॉट बॉट, उसके बाद देखिए फिलर है मिल्क टुडे। देखिए सबसे पहले मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में ये समझाया था कि जब भी सेंटेंस नेगेटिव से स्टार्ट हो, आई मीन नेगेटिविटी उसके अंदर दिखे, नेगेटिव हो सेंस बनाता हो, उसमें हम लोग यूज करेंगे किसका, सम और एनी दोनों हो आपके पास, आप जाओगे किसके साथ, एनी के साथ जाओगे और ये ज़्यादा सेंस बनाएगा। याद रखिए। देखिए यहाँ पे सेंटेंस को अगर आप कंप्लीटली पढ़ोगे तो आपको दिखेगा I have not bought any milk today, मैंने जो है कुछ भी नहीं खरीदा। एनी का मतलब कुछ होता है, सम का भी मतलब कुछ होता है, लेकिन एनी का नेगेटिव में सेंस आएगा। तो देखिए यहाँ पे ये दूध नहीं खरीदने की बात कर रहा है, एनी के साथ आपको जाना था, ऑप्शन बी करेक्ट होगा।
बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों के लिए ना, ये असाइनमेंट समझ लो आप या फिर होमवर्क समझ लो, एच डब्ल्यू समझ लो, नीचे कमेंट करके आप जो है इसका आंसर बताइए। हाउ, इसके बाद फिलर है, स्टूडेंट आर प्रेजेंट टुडे, यहाँ पे क्या लगेगा, मच लगेगा, मैनी लगेगा, सेम लगेगा या फिर नन ऑफ this लगेगा। नीचे कमेंट करके इसका आंसर आप बताओगे। मैं जानना चाहता हूँ कितने सिंसियर स्टूडेंट तैयारी करने को लेकर सजग हैं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन है how filler, उसके बाद sugar do you take in tea. देखिए यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिखेगा, मैंने आपको प्रॉमिस किया था ना मच और मैनी का डिफरेंस आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो दोनों के बीच का डिफरेंशिएशन बिल्कुल आसान है। मच जब भी देखो, मच का यूज़ जब भी करना हो ना, वो क्या होगा, अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा, और मैनी का यूज होगा काउंटेबल नाउन के साथ, जिसे आप काउंट कर सकते हो। अब देखिए कौन-कौन चीज़ों को आप काउंट कर सकते हो। सपोज कर लो फीलिंग है, आप किसी को हेट करते हो, तो यहाँ पे देखिए आप बता सकते हो कि मैं आपको एक हेट करता हूँ, दो हेट करता हूँ, तो यहाँ पे आप यूज़ करोगे much, I hate him much, तो ये सेंटेंस इसके साथ जाएगा। और मैनी जब भी होगा, जैसे देखो आप जो भी चीज़ देख लो, यहाँ पे मैं कुछ एग्जांपल्स आपके सामने रख देता हूँ मैनी का। I have many pens, तो जब भी पेन्स हो या फिर नोटबुक्स हो, बुक्स हो, ये सब चीज़ों के साथ आपको क्या यूज़ करना है, मैनी, जिसे आप काउंट कर सकते हो। देखो पेन आप काउंट कर सकते हो, यहाँ पे दो जो है आपको पिक्चर भी दिख रहा होगा, यहाँ पे पेन देख लो, आदमियों का जो आपको ग्रुप दिख रहा है, इसे आप काउंट कर सकते हो। इसी के साथ अगर मैं आपको बोल दूं यहाँ पे राइस का ढेर है, इसे काउंट कर पाओगे आप? यहाँ पे देख लीजिए शुगर बहुत सारा आपको दिख रहा होगा, दस किलो शुगर है, पाँच किलो शुगर है, आप इसे काउंट नहीं कर सकते हो, आप इसे मेजर करते हो, तौलते हो। तो फिलहाल जो राइट आंसर होगा इसका वो होगा मैनी, मैनी के साथ आपको जाना था। बढ़ेंगे अगले question, will you please give, उसके बाद देखिए यहाँ पे फिलर है मनी। देखिए मनी सबसे पहले जान लो आप मनी क्या है। मनी को आप काउंट नहीं कर सकते हो, ये क्या है, कोई भी प्रॉपर्टी हो काउंट नहीं कर सकते हो आप। अगर आपके पास पैसा है, है ना, नोट है आपके पास, उसे आप काउंट कर सकते हो, लेकिन मनी का जो सेंस है वो क्या होता है, अनकाउंटेबल नाउन होता है। तो उसी तरह से आप इसमें यूज़ करोगे। Will you, देखिए यहाँ पे सेंटेंस जो स्टार्ट हो रहा है ना, यहाँ से आप इसे देख सकते हो। क्वेश्चन क्या हो रहा है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ये, और यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मार्क छूट गया है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाना था। Will you please give me, उसके बाद मनी है, यहाँ पे देखिए सम मनी, एनी मनी, या फिर यहाँ पे मनी टाइप हो गया है, यहाँ पे सम होना चाहिए था, खैर कोई बात नहीं। सम या एनी में किसका यूज़ करेंगे, तो देखिए जब भी आप आस्क करते हो ना, will you please, देखिए यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, एक्चुअली आप सामने वाले से रिक्वेस्ट कर रहे हो। जब भी रिक्वेस्ट का सेंस आपको दिखे या ऑफर का सेंस दिखे, कोई मॉल वगैरह में आपको कुछ ऑफर दिख रहा हो, तो उसके आगे आप सम का यूज़ करोगे।
ऑफर दिख जाए, याद रखिएगा, रूल याद रख लीजिए आप, ऑफर दिख जाए या रिक्वेस्ट दिख जाए उसके पहले आपको सम का यूज करना चाहिए, सेंटेंस की ब्यूटी बरकरार रहती है। और जहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देने की बात हो वहाँ पे एनी का आप जो है यूज़ कर सकते हो, या नेगेटिव सेंस जहाँ दिखे वहाँ पे एनी का यूज़ कर सकते हो। और एक और बात, कभी-कभी आप जब किसी से कुछ पूछते हो जहाँ पे सेंस बनता हो, सामने वाला कुछ देने के मूड में नहीं है, वो नहीं देने वाला है, वहाँ पे भी आप एनी का यूज कर सकते हो। जब आप सर्टन हो कि सामने वाला कुछ नहीं देगा, अगर आप उससे पहले वाले सेंटेंस को पढ़ते हो और वहाँ पे दिख रहा है आपको इन्फॉर्मेशन दिख रहा है कि वो लड़का जो है भिखारियों को भीख नहीं देता, उसके बाद अगर आपका नेक्स्ट सेंटेंस में दिखे कि वहाँ पे एनी और सम का यूज करना हो तो आपको एनी का यूज़ करना है, याद रखिएगा इस बात को। तो फिलहाल यहाँ पे जो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो होगा सम, यानी कि फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, उससे पहले एक छोटी सी सूचना दे दूं। अगर आप AEES की तैयारी कर रहे हो, किसकी तैयारी कर रहे हो, AEES की तैयारी कर रहे हो, NVS की तैयारी कर रहे हो, तो नोट्स आप परचेज कर सकते हो। 499 में मेरे हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे। दूसरी बात, हंड्रेड रुपीज़ में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। कितना, 200 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप मुझसे ले सकते हो। ये तैयारी करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय संगठन, डी ट्रिपल एस बी हो, ATOMIC ENERGY EDUCATION SOCIETY के पेपर भी आप ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Insta पे भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, ईमेल से भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, चॉइस आपकी है। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए, अब आप बोलोगे इतना इजी क्वेश्चन क्यों मैंने लिया। देखिए इसका दो रीज़न है। यहाँ पे ऑप्शन से आपको मैं समझा दूंगा, एक्सप्लेन कर दूंगा। नो और नन का यूज़ कहाँ पे करते हैं। मैनी का यूज़ मैंने पहले ही समझा दिया है आपको। देखिए नो के बाद जस्ट, नो के जस्ट बाद आपका नाउन आना चाहिए सेंटेंस में। अगर नाउन नहीं दिख रहा है, नो का यूज मत कीजिए। नो के जस्ट बाद आपको हमेशा नाउन को रखना होता है। और नन का यूज़ कहाँ करेंगे, तो देखिए नन जब भी यूज़ होगा वहाँ पे नाउन नहीं दिखेगा आपको। नन के ठीक बाद नाउन नहीं आना चाहिए, इस बात का खास ख्याल रखिए। तो यहाँ पे देखिए I filler friend, I mean I no have, I, I have no friend होगा यहाँ पे। अगर इस सेंटेंस को आप फिल करना हो नो और नन के बीच में, तो आप किसके साथ जाओगे, नो के साथ जाओगे। I have no friend, simple सा आंसर हो गया। और अगर आपको इसी तरह की और भी क्लासेस चाहिए किसी और टॉपिक पे, तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो। तो चलिए आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।